नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी विधी बताने वाली हैं जिससे कि आप किसी स्त्री का सम्मोहन यानि किसी स्त्री को या लड़की को अपने वश में कर सकते हैं आज की इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों आपको एक ऐसी विधी और एक ऐसा मंत्र बताया जाएगा जिससे आप किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं यह एक ऐसी विधी है जिसमें आप बिना उसकी फोटो यूज़ किये, बिना उसके घर जाए, बिना उससे मिले, बिना कुछ खिलाए पिलाए चाहे वह दुनिया के किसी भी कोने में हो, आप उसे अपने वश्मिक कर सकते हैं। इस विधी के लिए सबसे जरूरी है कि सिर्फ आप एक दूसरे को जानते हो, इतना काफी है। यह आवश्यक नहीं है कि अगर आप किसी को चाहते हैं तो सामने वाला भी आपको चाहता हो। आप एक ही दिन में चमतकार देखेंगे। इस विधी को करने के लिए दोस्तों आपको उस इस्त्री का नाम पता होना चाहिए जिस पर आवश्यकरन करना चाहते हैं। आप एक कलश में पानी डालकर पास में रख लें और आसन लगाकर बैठ जाएं। ध्यान रहे यह विधी करते हुए आपको कोई ना देखें। यह बिलकुल एकांध हो। आपको ग्यारह बार उस्त्री का ध्यान करते हुए उसका नाम लेते हुए इस मंत्र का उच्चारण करना है। ग्यारह बार में उस पानी को पीना है, मंत्र इस प्रकार है। ओम, काम, देवाय, रंजिनी, स्वाहा। यह विधी कीजिए और फिर देखिएगा वह इस्त्री आपके वश्च में हमेशा के लिए हो जाएगी, आपको आपका प्यार मिल जाएगा, जैसे आप चाहेंगे वो वैसा ही करेगी, अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या है या किसी विधी को समझने में शानी हो रही है, तो आप तुरंत गुरुजी को कॉल करें, धन्यवाद.